नमस्कार, मैं हूँ सत्यम शर्मा। आप देख रहे हैं दखल न्यूज़ का खास प्रोग्राम चर्चा खास। चर्चा खास में आज हम बात करेंगे सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की बसंत उत्सव आवास ऋण योजना के बारे में। इसके लिए चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के फील्ड महाप्रबंधक एस डी माहुरकर जी। सर, आपका दखल न्यूज़ में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, धन्यवाद।
हर आदमी का एक सपना होता है कि अपना खुद का घर हो, खुद की छत हो। इसके लिए सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने बसंत उत्सव योजना को लागू किया है। आइए हम बात करते हैं क्या है योजना, कैसे ग्राहक इससे लाभ उठा सकते हैं। सर, बसंत उत्सव योजना क्या है जिसमें आवास ऋण योजना के तहत सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया लोगों को, ग्राहकों को फायदा उठाने का, लाभ उठाने का मौका दे रहा है, तो क्या है योजना के बारे में?
बसंतोत्सव योजना ये खास करके जो लोग अपना घर लेना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं, इनके लिए सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने 12 फरवरी से ये स्कीम लॉन्च किया हुआ है। ये स्कीम 31 तीन 2020 तक रहेगा और इसमें कई ऑफ़र हम लोग दे रहे हैं, जैसे कि इसमें कोई प्रोसेसिंग फ़ी नहीं रहेगी, प्रोसेसिंग फ़ी नील रहेगी। इसमें न्यूनतम ब्याज दर इसमें दिया हुआ है, सेंट्रल बैंक ऑफ़र कर रही है आठ परसेंट का। इसमें और भी कई अच्छी चीज़ें हैं जो तीस साल तक का अपना रीपेमेंट इसमें दिया जाता है। और हम चाह सेंट्रल बैंक चाहते हैं कि जो आ, लोग अपना घर लेना चाहते हैं वो ज़रूर सामने आए और इस बसंतोत्सव आवास ऋण योजना का लाभ उठाए।
जी, जैसा कि एस डी माहुरकर जी ने बताया कि इसमें आठ परसेंट का ब्याज दर है। आप किसी भी नज़दीकी शाखा में जाकर बात कर सकते हैं बैंक अधिकारी से। सर, इसके अलावा जो है कि इसमें कितने साल के उम्र तक के आयु के लोगों को ऋण मिलेगा और कितने साल तक की अवधि रहेगी इस ऋण की?
आवास ऋण योजना अंतर्गत तीस साल तक का रीपेमेंट दिया जा सकता है और जो बोरोवर होता है उसकी पचहत्तर साल उम्र तक ये लोन वो रीपेमेंट कर सकता है।
सर, ऐसा रहता है कि जैसे मध्यम वर्गीय परिवार होता है तो मध्यम वर्गीय परिवार कभी-कभी अफोर्डेबल नहीं कर पाता, उसके तहत वो प्रधान प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत उसका लाभ भी उठाता है, जो कि दो से ढाई लाख के बीच में कुछ उनको बेवरेज मिलता है, तो उसका भी लाभ मिल सकता है इस योजना के अंतर्गत।
इस योजना के अंतर्गत उसका भी लाभ मिल सकता है, ज़रूर मिल सकता है और वो प्रधानमंत्री आवास योजना की जो सब्सिडी है वो इसका भी लाभ ले सकता है।
सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की खासियत है कि इसमें जो जो ऋण आवास योजना इनने शुरू की है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में, पूरे मध्य प्रदेश में लागू रहेगी। ये बताया जा रहा है कि 31 मार्च तक लागू रहेगी। इससे आप नज़दीकी शाखा में जाकर पूरी भी जानकारी ले सकते हैं क्या है बाकी की योजना के बारे में। सर, सर आवास योजना के अलावा अपने पास और भी योजनाएं होती हैं, जैसे सेंट, मैंने सुना है सेंट जो बिजनेस के लिए लोन लेते हैं लोग, उसमें कैसे लाभ ले सकते हैं ग्राहक?
सेंट्रल बैंक ये स्टेट की अग्रणी बैंक है। सेंट्रल बैंक में ये जो Basant Utsav अपना घर के अलावा भी कई प्रकार की ऋण योजनाएँ जो आम आदमी की ज़रूरत में आने के लिए उपयुक्त है, ऐसी योजनाएँ हैं। वाहन ऋण यहाँ पे कम से कम ब्याज दर में मिल सकता है। यहाँ पे बच्चों के लिए एजुकेशन ऋण का प्रावधान है। अपना व्यवसाय अगर कोई करना चाहता है तो यहाँ पे सिंप्लीफाइड टर्म्स के ऊपर में बिजनेस लोन एक प्रोडक्ट हमने लॉन्च किया हुआ है। जो जो भी बिजनेस करना चाहता है वो इसका उपयोग कर सकता है। अन्य भी कई प्रोडक्ट्स बैंक्स के उपलब्ध है और जो किसी भी शाखा में जाकर के इसके बारे में पूछताछ की जा सकती है और इसका लाभ उठाया जा सकता है।
तो फील्ड फील्ड महाप्रबंधक सर का साफ कहना है कि ग्राहक जो भी हों, चाहे मध्यम वर्गीय हों, कोई भी हो, गरीब ग्राहक हो, वो भी अपने बैंक की नज़दीकी शाखा में जाकर इन सब चीज़ों का लाभ उठा सकता है। क्योंकि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया जो अभी Basant Utsav आवास ऋण योजना निकाली है, उसके तहत आठ परसेंट पर इन्होंने ब्याज दर ब्याज दर पर किया है। प्रोसेसिंग शुल्क निःशुल्क रखी गई है। इसमें सबसे खास बात यह है कि जो जो प्रोसेसिंग शुल्क है वो बिल्कुल नहीं रखा गया है, शून्य रखा गया है और आप इसके तहत इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। सर, जो प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत ऋण होता है तो उसमें दो से ढाई लाख के बीच का एक वो, वो रखा गया है, तो क्या आपके पास ग्राहक डायरेक्ट जाकर उसका फ़ायदा उठा सकता है सेंट्रल बैंक की शाखा में जाके इसकी जानकारी लेकर के?
बिल्कुल बिल्कुल, अवश्य जानकारी ले सकता है और उसको जो भी इसकी शर्तें हैं, जहाँ पे प्रधानमंत्री आवास योजना की सब्सिडी लागू होने की जो शर्तें हैं, वो केवल एक ही है कि उसको पर्टिकुलर एरिया उस मकान का, जो मकान वो खरीदने जा रहा है, वो पर्टिकुलर एरिया के लिए एक निर्बंध है, बाकी सारे लोगों को ये प्रधानमंत्री आवास योजना मिल सकती है।
साफ तौर पर कहना है कि जो प्रधानमंत्री योजना के तहत है वो भी ग्राहक अपना इसके तहत लाभ उठा सकते हैं। सर, जैसे कोई व्यवसायी है और उसको अपनी व्यवसाय को बढ़ाना है तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से कौन-कौन से व्यवसाय के लिए उनको लोन उपलब्ध हो पाता है?
मुझे खुशी होगी ये बताने में कि आप कोई भी व्यवसाय के लिए सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया से ऋण ले सकते हैं। जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग है, ट्रेडिंग है, कोई भी स्मॉल हथकरघा उद्योग आप करना चाहते हो, इन सब के लिए सेंट्रल बैंक के पास में एक बिजनेस ऋण के की का प्रावधान है और ये बिजनेस ऋण आप ले सकते हो, जिसमें जीएसटी रजिस्टर्ड अगर है तो उसको पाँच करोड़ रुपए तक का ऋण अपने व्यवसाय आगे बढ़ाने के लिए और वृद्धि के लिए मिल सकता है।
तो माहुरकर जी का कहना है कि जिन कोई भी व्यवसाय हो, सबके लिए सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ऋण प्रोवाइड कराती है, बशर्ते कि उसमें जीएसटी अगर लगा हुआ है, कोई कंपनी जीएसटी रजिस्टर्ड है तो उसके लिए पाँच करोड़ तक का प्रावधान है। तो कोई भी व्यवसाय करना चाहे तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की से जुड़ सकता है, वहाँ से लोन मिल सकता है आपको। आप अपना व्यवसाय बढ़ा सकते हैं। आप एजुकेशन लोन में भी सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया से जुड़ सकते हैं। सर, एजुकेशन लोन के लिए कितना प्रावधान है, कितना मिल सकता है? विदेश में जैसे लोग पढ़ने जाते हैं, देश में भी पढ़ते हैं, विदेश में भी पढ़ते हैं, तो उसके लिए कैसे प्रावधान?
एजुकेशन लोन में साढ़े सात लाख रुपए तक का ऋण बिना कोई कोलेटरल सिक्योरिटी के दिया जा सकता है। और विदेश में अगर कोई जाना चाहता है तो आ, मैं बताना चाहूँगा कि ऐसी कोई लिमिट नहीं, कोई भी अमाउंट उसको एजुकेशन लोन के रूप में मिल सकती है, मगर उसमें कोलेटरल सिक्योरिटी उन बच्चे को उनके माँ बाप के जो होगी वो देना पड़ेगी।
सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में ऐसा प्रावधान है जिससे आप इजीली विदेश में जाकर पढ़ सकते हैं, एजुकेशन लोन प्राप्त कर सकते हैं। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में जो ये आवास योजना चालू की गई है, इसमें न्यूनतम आठ परसेंट ब्याज दर है। इसके अलावा सर क्या है, जैसे ईएमआई कितनी भरनी पड़ेगी प्रति लाख पे, ये ये भी रहता है।
न्यूनतम ब्याज दर होने का लाभ या फ़ायदा ये है कि इसका जो इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट यानी लाभार्थी को हर महीना प्रति लाख रुपया केवल सात सौ चौंतीस रुपया ईएमआई आएगा।
सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने किसानों के लिए भी बहुत सारी योजनाएँ निकाली हैं। प्रधानमंत्री द्वारा निकाली गई योजना में भी केसीसी सैचुरेशन ड्राइव एक योजना निकाली गई सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया द्वारा। हम जानना चाहेंगे उसमें से कितने लाभार्थियों को लाभ दिया गया, ये क्या है, ये केसीसी सैचुरेशन ड्राइव योजना है क्या?
केसीसी का मतलब होता है किसान क्रेडिट कार्ड। ये किसान क्रेडिट कार्ड सैचुरेशन ड्राइव ये चलाया गया है अभियान केंद्र सरकार द्वारा और नॉट ओनली सेंट्रल बैंक ने ये चलाया है, सारे के सारे बैंक्स और पूरे देश भर में आठ फरवरी से ये अभियान चलाया जा रहा है जो कि 28 फरवरी तक चला चलाया जाएगा। इसके अंतर्गत जो किसान को प्रधानमंत्री द्वारा जो बेनिफिट दिया जाता है वो किसान ने अगर कहीं से भी किसान क्रेडिट कार्ड जा या फसल ऋण नहीं लिया है तो ये फसल ऋण लेने के लिए बैंक के पास में वो जा सकता है। इसके लिए एक सिंगल पेज एप्लीकेशन तैयार किया गया है और तुरंत के तुरंत उसमें बैंक द्वारा उसको सैंक्शन दे करके ये फसल ऋण दिया जाएगा केसीसी के रूप में, किसान क्रेडिट कार्ड के रूप में। और किसान क्रेडिट कार्ड का मतलब होता है कि किसान अपनी खेती के लिए अपनी फसल ऋण में कभी भी कहीं से भी जाकर के उस केसीसी कार्ड द्वारा पैसा निकाल सकता है।
तो केसीसी एक केसीसी सैचुरेशन ड्राइव एक ऐसी योजना है जिसमें किसान क्रेडिट कार्ड योजना के अंतर्गत किसान भी सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया से उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। फिलहाल चर्चा एक खास में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। कैमरामैन तरुण यादव के साथ सत्यम शर्मा, दखल न्यूज़ भोपाल।
संगीत की स्वर लहरियों से,
सांस्कृतिक ताने बाने तक,
चंबल के पीड़ों से,
नक्सलवादियों के गढ़ तक,
झोपड़ी से महलों तक,
ठेलों से मेलों तक,
पगडंडियों से सड़कों तक,
गाँव से शहरों तक,
व्यापार से उद्योगों तक।
राजनीति से कूटनीति तक, आपके हक में।
दखल न्यूज़।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।